नमस्कार दोस्तों, मैं गौतम सिंह Gokul classes में आप सभी का स्वागत करता हूं। आज आपके लिए लेकर आया हूं BBA क्या है, BBA का फुल फॉर्म क्या होता है, BBA कोर्स कैसे करें, BBA karne ke bad kiya kare, BBA करने में कितने टाइम लगते हैं, सैलरी कितनी मिलती है। यदि आप बीबीए फाइनल कर लेते हैं तो उसके बाद आपकी जॉब लगेगी तो फिर आपकी सैलरी क्या होगी, फ़ी स्ट्रक्चर आपका क्या होगा BBA करने का, क्वालिफिकेशन क्या चाहिए BBA करने का, पूरे डिटेल्स में मैं आपको बताने वाला हूँ इस वीडियो में। दोस्तों अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं BBA क्या है और इसके फुल फॉर्म क्या होते हैं। दुनिया में सभी लोग एक अच्छा बिजनेस और अच्छी कमाई करने के लिए हर संभव प्रयास करते हैं। एक अच्छा बिजनेस या कामयाबी तक पहुंचने के लिए विद्यार्थियों को बिजनेस या किसी और फील्ड से संबंधित कई कोर्स करते हैं, जिनमें से एक BBA का भी कोर्स होता है, जिसे करने के बाद अभ्यर्थी किसी भी बिजनेस में नौकरी प्राप्त कर सकते हैं। क्योंकि जिन विद्यार्थियों को किसी बिजनेस करने वाली कंपनी में नौकरी करनी होती है तो उनके लिए BBA का कोर्स करना बहुत ही ज़रूरी होता है, क्योंकि यह कोर्स पूरा कर लेने के बाद बहुत सी कंपनियों में अच्छी जॉब मिलने की संभावना रहती है। इसके अलावा यह एक बिजनेस से संबंधित कोर्स होता है जिसमें नौकरी मिलना आसान होता है। BBA का full form bachelor of business administration होती है, जिसे हिंदी भाषा में व्यावसायिक प्रबंधन में स्नातक कहते हैं। BBA भी बीए की तरह एक एजुकेशनल डिग्री होती है, जिसे करने में तीन साल का समय लगता है। जो अभ्यर्थी इस कोर्स को करते हैं उन्हें बिजनेस से संबंधित हर प्रकार की जानकारी प्राप्त कराई जाती है। इस कोर्स के पूरे हो जाने के बाद अभ्यर्थी जो है marketing, accounting, finance, international business जैसे फील्ड में एक अच्छी नौकरी प्राप्त कर सकता है और अपने कैरियर को सुरक्षित कर सकता है। इसके अलावा आप इस कोर्स को करने के बाद मैनेजमेंट फील्ड को लेकर बिजनेस कर सकते हैं। BBA के लिए योग्यता, क्वालिफिकेशन फॉर BBA course. आपको BBA karne ke liyea क्या पढ़ना पड़ता है उसके पहले देखिए, बारहवीं क्लास पचास परसेंट अंकों के साथ आपको पास होना होगा। बारहवीं में किसी भी स्ट्रीम से पास किए हों आप, चाहे वो साइंस हो या आर्ट्स हो।
BBA course fee, ये कोर्स फ़ी बहुत ज़्यादा होती है। अगर आप प्राइवेट कॉलेज से करते हैं तो तब इसकी प्राइवेट कॉलेज में लगभग दो लाख से तीन लाख हो सकती है, लेकिन अलग-अलग प्राइवेट कॉलेज में अलग-अलग फ़ी होती है। और अगर आप एंट्रेंस एग्ज़ाम क्लियर कर लेते हो तो ऐसे में आपको गवर्नमेंट कॉलेज में बहुत कम फ़ी लगता है और आप आसानी के साथ BBA कोर्स पूरा कंप्लीट कर सकते हैं। लेकिन इतना ज़रूर याद रखना, गवर्नमेंट कॉलेज में फ़ी बहुत कम होती है। BBA टाइम ड्यूरेशन, टाइम कितना लगेगा? BBA के कोर्स में कुल मिलाकर छः सेमेस्टर होते हैं और छः सेमेस्टर में अलग-अलग कई विषय दिए हुए होते हैं, जिनमें से आपको सफलता प्राप्त करने के लिए डिग्री लेनी होती है। इसके सेमेस्टर देखिए, पहला सेमेस्टर में आपको पढ़ना होता है business English one, business mathematics one, principle of micro economics, principle of financial accounting, fundamental of information technology, element of management. Semester two, business English two, principle of micro economics, business mathematics two, logic critical thinking, company accounts, introduction to India society. तो इस तरह से दोस्तों आपके सेमेस्टर वाइज जो है सब्जेक्ट होते हैं। Introduction to Indian business environment, introduction to business statistics, government business, cost management accounting. इस तरह से आपका सेमेस्टर चार है taxation, introduction of operator research, introduction to organisation behaviour, introduction to ethics corporate social responsibility, English lecturer, Indian business history. इस तरह से आपके सेमेस्टर पाँच introduction operator management, business law, human resource management, Indian economy, fundamental of financial management, marketing management. Semester छः में आपको fundamental of inter international business. इस तरह से आपको जो है पढ़ना होता है सेमेस्टर वाइज। सभी सेमेस्टर में अलग अलग आपको चीज़ पढ़ने को मिलेगा। BBA में कैरियर कैसे बनाएं? बहुत से लोग ऐसे होते हैं जो BBA तो कर लेते हैं लेकिन उन्हें बस पता ही नहीं होता है कि उसके बाद क्या करना है। तो इसके बाद कौन सा कोर्स कर सकते हैं आप और किस किस में जॉब कर सकते हैं। यदि आपने BBA का कोर्स कर रखा है और अभी आप आगे अपनी पढ़ाई जारी रखना चाहते हैं तो आप इसके लिए एमबीए में प्रवेश लेकर एमबीए का कोर्स कर सकते हैं, क्योंकि यह आप यह कोर्स करने के बाद डिग्री प्राप्त कर लेते हैं तो आपके पास मास्टर डिग्री हो जाएगी। यह कोर्स दो साल का होता है। यह कोर्स प्रमुख कोर्सों में से एक माना जाता है। इसके अतिरिक्त आप किसी भी प्राइवेट या गवर्नमेंट कंपनी में नौकरी कर सकते हैं और सेल्स एंड मार्केटिंग सेक्टर में नौकरी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसके साथ ही आप इन जॉब्स के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। देखिए, finance manager, marketing manager, research analysis, financial analyst, HR manager, business consult, इतना आप अप्लाई कर सकते हैं जॉब के लिए। BBA के अभ्यर्थियों को सैलरी क्या होती है? BBA करने के बाद आपको बिजनेस से संबंधित जॉब करने में पंद्रह से बीस हज़ार स्टार्टिंग सैलरी आपको मिलती है। इसके बाद आपके पास अनुभव यानी कि एक्सपीरियंस होगा तो आपकी सैलरी भी बढ़ती जाएगी। तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा? अगर आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। दोस्तों आपको हम बता दें कि हमारा अगला वीडियो होगा कि BBA क्या है, BBA का फुल फॉर्म क्या होगा, BBA कोर्स कैसे करें, BBA karne ke bad kiya kare. उसके बाद हमारा अगला वीडियो होगा कि BBA कंप्लीट करने के बाद जॉब कैसे पाएँ। तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you दोस्तों, राधे राधे दोस्तों।